आज फिर से एक नई रेसिपी के साथ मैं आ गई हूँ। आज है महानवमी, तो सबसे पहले आप सभी को मेरी और मेरे परिवार की तरफ से महानवमी की ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो आज मैं कन्या पूजन वाली पूरी थाली की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। साथ ही हम बनाएँगे आलू की बेसन वाली सब्जी, जिससे आप नॉर्मली घर पर बनाकर रोटी पराठा पूरी इंजॉय कर सकते हैं। प्रसाद का हम बनाएँगे काले वाले चने और साथ में हलवा बनाकर तैयार करेंगे। Guys welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे से होंगे और अपना खूब सारा ख्याल रख रहे होंगे। तो बस वीडियो थोड़ी सी आज की बड़ी है, तो आपको पूरी लास्ट तक मेरे साथ बने रहना है। सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो कप काले वाले चने लिए थे, जिनको पूरी रात मैंने होल्ड करके रखा हुआ था। अब दो बार चनों को हमें धोकर कुकर में डालकर आधा ग्लास पानी के साथ चने को अच्छे से बॉईल होने तक पका लेना है। तीन से चार सीटी में ये अच्छे से पककर रेडी हो जाएँगे। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह से आप हाथ से मैश करके देख लीजिए, चने पकने चाहिए। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ छोटा वाला चार और चार से पाँच मैं इसमें ले रही हूँ ये उबले हुए चने। ज़्यादा नहीं, सिर्फ छोटी वाली तीन से चार चम्मच ही लीजिएगा और ढक्कन लगाकर इसे पीस लेना है। आज के जो चने हैं माता रानी के प्रसाद के लिए हम बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनाकर तैयार करेंगे और आज की पूरी थाली हमारी सात्विक बनने वाली है। तो सबसे पहले मैंने एक बाउल लिया, इसमें दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर डाला है और डाल दिया है गरम मसाला आधा चम्मच, जीरा पाउडर आधा चम्मच ही ऐड कर दिया है। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कसूरी मेथी, आधा चम्मच डाला है। इससे हमारा जो चने का टेस्ट है और भी इनहेंस हो जाएगा। अब इसमें पानी थोड़ा सा डालकर हमें इसे एक घोल गाढ़ा सा बनाकर तैयार कर लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी ही डालिएगा, ज़्यादा नहीं, और इस कंसिस्टेंसी का ये घोल बनाकर रेडी करना है। चलिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है और इसमें दो चम्मच मैंने तेल डाल दिया है। जो आप घर पर जा खाते हैं बस वही कुकिंग ऑयल है। आधा चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है जीरा, कुछ करी के पत्ते डाल दिए हैं, दो हरी मिर्ची ली थी जिनको लंबा लंबा काट के डाला है। बड़ी बड़ी मिर्ची काट कर मैंने इसलिए डाली है कि बच्चे अगर इसे खाएंगे तो वो इसीलिए इसे निकाल पाएंगे। मैंने हींग डाल दी है चार से पाँच पिंच और अब मैं इसमें डाल रही हूँ जो हमने हल्दी मिर्ची वाला मसाला बनाया था, बस वही डाल देंगे। अब स्पैचुला लेना है और इसे अच्छे से भून लेना है। मसाले को आपको यहाँ पर दो से तीन मिनट अच्छे से भूनना है जब तक ये ऑयल रिलीज़ ना कर दे। गैस का फ्लेम आपको मीडियम टू लो पर ही करना है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कढ़ाई ज़्यादा गर्म हो रही है तो एकदम लो पर कर लीजिए और फिर मीडियम पर करते हुए आपको इस मसाले को भून लेना है। ये देखिए थोड़ी देर में ही ये तेल रिलीज़ कर देगा और गाढ़ा भी अच्छे से हो जाएगा। ज़्यादा टाइम आपको इसे भूनने में नहीं लगेगा। आज के जो हमारे चने हैं अगर आपको ये शिकायत रहती है कि चने में मसाला नहीं चढ़ता है तो आज के बाद आपकी ये जो टेंशन है दूर हो जाएगी। अब हमने जो चने पीस के रखे थे, बस वही मैं इसमें डाल दूँगी। ये थोड़े सूखे सूखे से हो जाते हैं तो बस इसी तरह से ही आपको पूरा इसमें डाल देना है। फिर से आप इस स्पैचुला चलाना शुरू करिए। ये थोड़ा सा और भी गाढ़ा हमारा मसाला बनकर रेडी होगा। यहाँ पर जो हमने चने पीस के रखे हैं, उसके पाउडर को आपको अच्छे से भूनना है। दो मिनट अभी आपको इसमें और लग जाएगी। ये देखिए कितना गाढ़ा हमारा मसाला बनकर रेडी हुआ है। बस अब हम इसे ज़्यादा टाइम नहीं भूनेंगे। दो मिनट भूनने के बाद ये इस तरह का गाढ़ा सा हो जाएगा। और इसी स्टेज पर अब मैं इसमें डाल दूँगी उबले हुए चने जो हमने उबाल के रखे थे, पानी के साथ ही डाल देंगे। पानी आपको इसका फेंकना नहीं है बिल्कुल भी, इसीलिए जब आप चने उबालें तो दो बार कम से कम धोकर डालें और आधा इसमें कटोरी पानी ही डालें। अब इसमें नमक ऐड कर देंगे। मैं एक चम्मच डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करिएगा। स्पैचुला से अच्छे से मसाला और चने को हमें यहाँ पर मिला लेना है। स्पैचुला जैसे मैं चला रही हूँ बिल्कुल आपको इसी तरह से चलाना है। अब आप गैस का फ्लेम मीडियम पर कर दीजिए और इसे एक बार मिला लीजिए, क्योंकि ये थोड़ा सा मिलाने में टाइम लगता है। अब आप देख सकते हैं हमारे चने कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में ही। ये जो हमारे आज के चने की रेसिपी है, Navmi special है। आप इसे बिना लहसुन के बनाकर ऐसे ही किसी भी टाइम किसी भी दिन एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए बस ढक कर इसे हमें 10 मिनट अच्छे से पका लेना है। 10 मिनट बाद ये देखिए जो हमने पानी डाला था वो भी इसमें सूख गया है और जो छोले हैं उसमें अच्छे से मसाला लिपट गया है और इसने तेल भी रिलीज़ कर दिया है। अब आप देख सकते हैं, एक बार आप देखिए हमारे चने कितने सुंदर लग रहे हैं, बिल्कुल एकदम मसालेदार चने हमारे बन करके रेडी हुए हैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी बारीक कटा हुआ हरा धनिया, क्योंकि हमने सारे मसाले इसमें पहले ही ऐड किए हुए हैं और हम माता रानी के लिए बना रहे हैं तो लहसुन प्याज का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। तो चलिए आज के माता रानी के भोग के लिए ये हमारे चने तो बनकर रेडी हो गए हैं। गैस कर देंगे बंद और मैं इसे आपको बाउल में निकाल करके भी एक बार दिखाऊँगी कि हमारा जो चना है बिल्कुल अलग-अलग दिख रहा है और मसाला हर एक चने में लगा हुआ है। इससे इसका टेस्ट और भी अच्छा लगता है। आप अगर ये चने बनाकर किसी को देंगे तो ज़रूर आपसे वो इसकी रेसिपी मांगेगा, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी होते हैं, देखने में सुंदर लगते हैं। अगर आप हमेशा नवरात्रे नवमी के लिए चने बनाते हैं तो इस बार आप इस तरह से ये चने घर पर बनाकर एंजॉय करिएगा। तो चलिए मैं सारे चने निकाल देती हूँ बाउल में और इसे गार्निश कर देते हैं बारीक कटे हुए हरे धनिए से। ये लीजिए चने तो हमारे बनकर रेडी हो गए, इसे रख देंगे साइड में और अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अब मैं यहाँ पर सूजी का हलवा बनाकर तैयार करूँगी। बिल्कुल नॉर्मल सादा तरीके से बनाऊँगी, लेकिन बहुत ही टेस्टी हमारा हलवा बनकर रेडी होने वाला है। सबसे पहले मैंने गैस पर एक छोटा चम्मच घी डाल दिया है। देसी घी से ही बनाइएगा और जैसे ही हमारा घी गर्म हो जाएगा, हम इसमें ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे। मैं यहाँ पर बादाम और काजू ही ले रही हूँ। आप यहाँ पर किशमिश ले सकते हैं, पिस्ता ले सकते हैं, चिरौंजी ले सकते हैं, पर मैं यहाँ पर मुझे पर्सनली किशमिश पसंद नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर काजू और बादाम ही इस्तेमाल कर रही हूँ, जिनके बड़े बड़े मैंने टुकड़े काट के रखे थे। दस के लगभग मैंने बादाम लिए हैं और दस ही मैंने काजू लिए हैं। तो बस इसका कलर चेंज होने के बाद इसे हमें अलग एक प्लेट में निकाल लेना है। गैस का फ्लेम एकदम लो पर रख दीजिए। अब हम इसमें आधा कप के लगभग देसी घी और ऐड करेंगे। हमने पहले इसलिए कम घी डाला है कि ये घी जल जाता है। तो जब आप ड्राई फ्रूट भून रहे हैं तो कम घी डालिए और उसके बाद घी ऐड कर दीजिए। अब मैंने यहाँ पर आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा सूजी ली है। ये मेरे पास मोटी वाली सूजी है, आपके पास अगर बारीक वाली है तो आप वो भी ले सकते हैं। उससे भी ये हलवा बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होता है। अब इसे आपको भूनना शुरू करना है। शुरू शुरू में थोड़ा सा ये गाढ़ा सा लगेगा, जैसे जैसे ये भुनेगा ये जो घी है इसको रिलीज़ करना शुरू कर देगा। तो बस वीडियो में आप देखिएगा जो हलवा है इसका कलर कितना सुंदर आएगा। इसे भूनने में आपको कम से कम पाँच से आठ मिनट तो लग ही जाएगी। गैस का फ्लेम लो पर करते हुए ही भूनिएगा, हाई फ्लेम पर करेंगे तो आपकी सूजी जल जाएगी। तो चलिए इसे इसी तरह से भून लेते हैं। अब आप देख सकते हैं इसने रिलीज़ कर दिया है घी को और हमारी जो सूजी है इसका भी कलर चेंज हो गया है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा ये पतला भी हो गया है। ये देख सकते हैं स्पैचुला से मैं आपको इसे दिखा देती हूँ। इस तरह से सूजी भूनेंगे तो इसका कलर हलवे का काफ़ी अच्छा आता है। चलिए अब गैस को एकदम लो पर कर दीजिए और इसमें डेढ़ कप के लगभग मैं पानी ऐड कर रही हूँ। नॉर्मल पानी है बस वही ले रही हूँ। आप चाहें तो पानी को गुनगुना करके भी ले सकते हैं। और बस गैस का फ्लेम एकदम मैंने लो पर रखा है और स्पैचुला चलाते हुए इसे गाढ़ा कर लेना है। इससे दो चीज़ें होंगी, एक तो आपकी सूजी जलेगी नहीं, आपको सूजी को कढ़ाई से बाहर भी नहीं निकालना पड़ेगा और ये छिटकेगा भी नहीं। तो इसलिए आप इस तरह से ये हलवा ज़रूर बनाइएगा। कुछ ही सामान से बनेगा ना, हम इसमें केसर वगैरह का किसी का भी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। आप चाहें तो इसमें केसर का दूध भी ऐड कर सकते हैं, इससे भी जो हलवा है इसका टेस्ट और कलर भी अलग हो जाएगा। अब देखिएगा दो से तीन मिनट बाद ही ये गाढ़ा होना शुरू कर देगा और पैन को भी छोड़ देगा। और जब हलवा जब हम रख देते हैं बनाने के बाद तो काफ़ी वो गाढ़ा हो जाता है। तो कंसिस्टेंसी आप मेंटेन कर लीजिए। और या अब आप देख सकते हैं हमारे हलवे का कलर बिल्कुल एकदम इसने इसको कढ़ाई को छोड़ भी दिया है और कलर भी अलग हो गया है, देखने में ही काफ़ी सुंदर लग रहा है। अब मैं इसमें आधा कप शक्कर डाल रही हूँ। ये जो शक्कर है थोड़ी मेरी मोटी वाली है, अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो एक चम्मच शक्कर और ऐड कर लीजिए।
इस तरह जितनी मैंने शक्कर डाली है, आधा कप इतने हलवे में ये काफ़ी होगी। एक छोटा चम्मच मैंने इलायची का पाउडर भी इसमें ऐड कर दिया है। अब फिर से सभी चीज़ों को मिलाना शुरू करेंगे। जैसे ही आप शक्कर डालेंगे आपका हलवा थोड़ा पतला हो जाएगा और फिर से ये जैसे जैसे आप चलाएंगे ये गाढ़ा होना शुरू कर देगा। अब आप देख सकते हैं हमारे हलवे का कलर कितना सुंदर लग रहा है। तो इसी स्टेज पर मैं इसमें डाल दूंगी जो हमने ड्राई फ्रूट भून के रखे थे, बस वही डाल देंगे। गैस का फ्लेम आपको बिल्कुल भी हाई पर या मीडियम पर नहीं करना है, एकदम लो पर ही करके रेडी करना है। बस चलिए गैस को अब कर देते हैं बंद और मैं ये हलवा आपको दिखा देती हूँ। देखिए कलर देख सकते हैं आप और इसका टेक्सचर भी देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक प्लेट ले ली है, इसमें ही मैं आपको लगा करके इसे दिखा देती हूँ। तो आप अगले बार या इस बार ये हलवा बनाएं तो इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। एक बार बनाकर आप टेस्ट करिएगा। और ये देखिए मैंने हलवे को प्लेट में निकाल लिया है, इसे भी अब हम रख देंगे साइड में। और मैं बनाऊंगी अब आलू की भंडारे वाली या हलवाई वाली सब्जी आप बोल सकते हैं, लेकिन मैं मेरे तरीके से बनाऊंगी बेसन वाली आलू की सब्जी, जिसके लिए हमने पहले मसाला जिस बाउल में बनाया था बस वही ले रही हूँ। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच यहाँ पर मैंने जीरा पाउडर लिया है, आधा चम्मच लिया है गरम मसाला, आधा चम्मच भाजी मसाला लिया है, आधा चम्मच कसूरी मेथी, दो छोटे चम्मच मैंने इसमें बेसन लिया है। ये बेसन कच्चा बेसन है और छना हुआ है, भुना हुआ भी नहीं है। बस थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका एक घोल बनाकर तैयार कर लेना है। ये जो आलू की सब्ज़ी है ना, बहुत ही टेस्टी लगती है। बिना लहसुन प्याज टमाटर के ये सब्ज़ी हमारी बन करके रेडी होने वाली है। तो इसीलिए मैंने आपको कहा था कि वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप किसी भी सब्ज़ी या कोई भी रेसिपी का कोई भी स्टेप मिस कर देते हैं तो रेसिपी परफेक्ट नहीं बनती है। गै अब चलिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है और इसमें दो चम्मच तेल डाल दिए हैं। ज़्यादा तेल की सब्ज़ी हम नहीं बनाएंगे, सिर्फ थोड़े से तेल में ही सब्ज़ी बनकर रेडी होगी। आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच मैंने इसमें राई डाल दी है, कुछ करी के पत्ते डाले हैं और बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल दी है दो। हरी मिर्ची आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप मिर्ची और ऐड कर लीजिए, और अगर आप बच्चों के लिए ही सिर्फ बना रहे हैं तो हरी मिर्ची स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ी सी मैंने इसमें हींग डाल दी है और अब मैं डाल दूंगी जो हमने हल्दी मिर्ची वाला पेस्ट बनाया था, बस वही डाल दूंगी। इस तरह से सब्जी बनाने में अलग ही टेस्ट आता है, तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। दो चम्मच के लगभग ये हमारा मसाला बनकर रेडी हुआ है। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप आलूओं की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर रहे हैं तो मसाले की क्वांटिटी भी कम ज़्यादा करिएगा। अब मैंने यहाँ पर कलछी ले ली है और इसे मसाले को अच्छे से भून लेना है जब तक ये तेल रिलीज़ नहीं कर सक कर देता। इसकी अच्छी सी खुशबू आपके घर पर आने लगेगी। तो बस अब मैं दो मिनट ही इसे भूनूंगी। गैस का फ्लेम एकदम लो पर कर देंगे और इसे भून लेंगे। चलिए इसे अच्छे से भून लेते हैं। तब तक आप मुझे बताइए आज की मेरी ये रेसिपी आप कौन सी सिटी से देख रहे हैं। और अगर वीडियो थोड़ी भी आप सभी को पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर लें। अब आप देख सकते हैं मसाले ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है। अब मैंने यहाँ पर ये 500 ग्राम के लगभग आलू लिए हैं, जिन्हें उबाल कर और छील कर रख लिया था। ऐसे ही रफली हाथ से मैंने इसे मैश कर लिया है। कुछ मैंने आलूओं को बारीक मैश किया है, कुछ मैंने बड़े-बड़े चंक्स आलू के रहने दिए हैं और वही ऐड कर दिए हैं। नमक एक चम्मच इसमें जाएगा और कलछी से हमें इसे अच्छे से मिला लेना। आलूओं को अब आपको यहाँ दो मिनट अच्छे से भूनना होगा, इससे हमारी जो सब्जी है और भी टेस्टी बनेगी। दो मिनट बाद मैंने यहाँ पर दो से तीन कप पानी ऐड कर दिया है। एक कप पानी मैंने उसी बाउल में जिसमें हमने मसाला बनाया था, उसी पानी, उसी बाउल में पानी भर के डाल दिया है। कुल मिलाकर मैंने इसमें तीन कप पानी ऐड किया है। अब स्पैचुला से एक बार चला देंगे। थोड़े-थोड़े आलू इसमें आपको मैश कर लेने हैं और थोड़े-थोड़े बड़े ही रहने देना है। तो चलिए इसी तरह से स्पैचुला चला देंगे और इसे ढककर कम से कम आपको दस मिनट पकने देना है। इससे इसका कलर भी अलग आएगा और जो सब्जी है ये तेल भी रिलीज़ कर देगी। ये देखिए हमने इसमें ज़्यादा तेल नहीं डाला था, फिर भी आप बाद में वीडियो में देखिएगा कि सब्जी हमारी तेल रिलीज़ कर देगी। तो चलिए इसे रख देते हैं ढककर दस मिनट के लिए और फिर मिलते हैं दस मिनट के बाद। और ये लीजिए दस मिनट हो गए हैं, सब्जी हमारी अच्छे से पक गई है। देखिए किनारे से कितना सब्जी ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है, जबकि हमने इसमें दो से तीन चम्मच ही तेल डाला था। अब मैं इसमें डाल दूंगी बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब आप हमारी सब्जी की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कितनी परफेक्ट बनी है। पूरी पराठा और या फिर आप इसे रोटी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं रेगुलर टाइम पर। आज मैं इसे नवमी के दिन, दुर्गा नवमी के दिन बना रही हूँ बच्चों के लिए। तो ये आप देख सकते हैं हमारी सब्जी भी आलू की बन करके रेडी हो गई है। चलिए इसे भी साइड में रख देते हैं। आलू की सब्जी रखने के बाद काफ़ी गाढ़ी हो जाती है, तो तो उसकी कंसिस्टेंसी आप मेंटेन कर सकते हैं। ज़्यादा गाढ़ी चाहिए तो कम पानी डालिए, अगर आपको पतली चाहिए तो पानी ऐड कर दीजिए। अब यहाँ पर कढ़ाई में मैंने तेल गरम होने रख दिया था और इसमें डाल देंगे पूरी। पूरी देख सकते हैं आप, एकदम फूली फूली हमारी गेंद की जैसी फूली पूरी बनकर रेडी हो रही है। पूरी की रेसिपी नॉर्मल पूरी की रेसिपी है, ये मैंने आप सभी के साथ कई बार शेयर करी हुई है, चैनल पर अपलोड है, अगर आप देखना चाहते हैं तो जाकर देख सकते हैं चैनल पर, नहीं तो आप मुझे कमेंट्स कर दीजिए, मैं आपको उस वीडियो की लिंक दे दूंगी। तो आप देखिएगा गैस का फ्लेम मैंने अभी हाई पर रखा है। बस पूरी अगर फूली फूली आपको बनानी है तो आटा परफेक्ट टाइट लगाना होगा, जिससे कि पूरी एकदम परफेक्ट बन करके रेडी होने वाली है। कढ़ाई में मैंने ढेर सारा तेल डाल दिया है, तो मैं यहाँ पर तीन से चार पूरी एक बार में सेक सकती हूँ।
ये देख सकते हैं आप, कोई भी पूरी हमारी फूटेगी नहीं बिल्कुल, क्योंकि हमारा आटा एकदम परफेक्ट लगा है। और फिर भी अगर आप चाहते हैं कि मैं इन पूरियों को आट के आटे को कैसे लगाते हैं उनकी वीडियो शेयर करूं तो आप मुझ, आपको मुझे कमेंट्स करना होगा, मैं इसकी वीडियो भी आप सभी के साथ शेयर कर दूंगी। तो चलिए गर्मा गर्म फूरी फूरी पूरियाँ बना लेते हैं और प्लेट लगा देते हैं। तो आप मुझे बताइए कि आप इसी तरह से ही सब्जी, हलवा, पूरी, चना घर पर बनाकर इस तरह से एंजॉय किया है आपने कि नहीं? अगर नहीं किया है तो देरी किस बात की है, आप इसे घर पर बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। संडे हो या मंडे, किसी भी टाइम आप इसे खा सकते हैं बनाकर। तो चलिए सारी पूरियाँ इसी तरह से मैं बनाकर रेडी कर लेती हूँ। लो जी, अब आ गई हमारी ये प्लेट, इसमें लगाएंगे पूरी और ये आ गया है हलवा, ये आ गए हमारे चने जो हमने बनाकर तैयार किए थे। साथ ही बेसन वाली आलू की सब्जी मैंने लगा दी है। यहाँ पर मैंने कन्याओं के लिए ये चॉकलेट रखी है, पैसे रखे हैं और साथ में ही केला रख दिया है। और ये लीजिए हमारी नवमी की स्पेशल कन्या वाली थाली बन करके रेडी हो गई है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि इन सभी चीज़ों में से आपको सबसे ज़्यादा मेरी जो सब्जी या फिर हलवा की रेसिपी पसंद आई है। तो वीडियो को लाइक शेयर करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं फिर मिलूँगी आप सभी से एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।